साथियों एक समय था जब अध्यात्म को धर्म को केवल रूटियों से जोड़ कर कुछ ऐसी गलत मर्यादा और कल्पनाओं में जोड़ कर देखा जाने लगा था लेकिन भारतिय दर्शन तो मानव कल्यान की बात करता है जीवन को पुर्णता के साथ होलिस्टिक एप्रोच के साथ होलिस्टिक वे में देखता है आदी संकराचारी जी ने समाज को इस सत्य से परिचित कराने का काम किया उन्होंने पवित्र मठों की स्थापना की चार धामों की स्थापना की द्वादर जोति रंगों का पुनर जागृति का काम किया उन्होंने सब कुछ त्याग कर देश, समाज और मानवता के लिए जीने वालों की एक ससक्त परंपरा खड़ी की आज उनके अधिश्टान भारत और भारतियता का एक प्रकार से संबल पहचान बने हुए है हमारे लिए धर्म क्या है? धर्म और ज्ञान का संबंद क्या है? और इसलिए तो कहा गया है अथातो ब्रह्म जिग्यासा अथातो ब्रह्म जिग्यासा इसका मंत्र देने वाली उपनिशदिय परंपरा क्या है? तो हमें पल प्रतिपल प्रश्ण करना सिखाती है और तभी तो बालग नची केता यम के तरवार में जा करके यम के आँख मिला करके पूछ देता है यम को पूछ देता है ब्रत्य क्या है वताओ प्रश्ण पूछना ज्ञान अर्जित करना अथातो धर्म जिग्यासाब हमारी इस विदासत को हमारे मठ हजारों सालों से जीवित रखे हुए है उसे समर्द कर रहे हैं संस्कृत हो संस्कृत भाषा में वैदी गणी जैसे विज्ञान हो इस मठों ने हमारे संक्राचेरी की इस परंपरा ने इन सब का सवरक्षन कर पीडी दर पीडी मार्ग दिखाने का काम किया है मैं समझता हूँ आज के इस दौर में आदी संक्राचारी जी का सिध्धान और जादा प्रासंजगी हो गए है साथियों इस समय हमारा देश आजादी का अमृत महोसव भी मना रहा है देश अपने भविच्छ के लिए अपने पुनर निर्मार के लिए नए संकल्प ले रहा है अमृत महोसव के इस संकल्पों में से आदी संक्राचारी जी को हमें प्रकार से अपनी बहुत बड़ी प्रेणा के रुप में देख सकते हैं अब देश अपने लिए बड़े लक्षत तयार करता है कछीन समय और सिर्फ समय नहीं समय की सिमा भी हम निधारी करते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि इतने कम समय में यह सब कैसे होगा कभी-कभी लोग यह भी कहते हैं रहे होगा भी के नहीं होगा और तब मेरे भीतर से एक यह आवाज आती है 130 करोर देश वासों के आवाज में सुनाई देती है और मेरे मुह से यही निकलता है एक ही बात निकलती है समय के दाइरे में बंद कर भैभीत होना अब भारत को मंजूर नहीं है आप देखिए आदी संकराचार जी को छोटी सी आयो थी घर बार परिवार छोड़ दिया सन्यासी बन गए कहां केरल का कालरी और कहां केदार कहां से कहां चल पड़े सन्यासी बने बहुत ही कम आयू में इस पवित्र भूम में उनका शरीर इस धर्ती से बिलीन हो गया अपने इतने कम समय में उन्होंने भारत के भुकोल को चैतन ने कर दिया भारत के लिए नया बविश्य गड़ दिया उन्होंने जो उर्जा प्रजवलित की वो आज भी भारत गतिमान बनाये हुए है आने वाले हजारों साल तक ये गतिमान बनाये रखेगी इसी तरह स्वामी विवेकरंची को देखिए स्वाधिन्ता संग्राम में अनेक अनेक सेनानियों को देखिए ऐसी कितनी ही महान आत्माएं महान विभूतियां इस धर्ति पर आकर यहां प्रकट हुई जिनोंने समय की सिमाओं का उलंगन कर छोटे से कालखन में कई-कई यूगों को गड़ दिया यह भारत इन महान विभूतियों के प्रेड़ा उपर चलता है हम सास्वत को एक प्रकार से स्विकार करते हुए हम क्रिया सिल्ता पर विश्वास करने वाले लोग है इसी आप विश्वास को लेकर देश आँच इस अमुरुत काल में आगे बढ़ रहा है और ऐसे समय में मैं देश वासियों से एक और आगरह करना चाहता है स्वाधिन्ता संग्राम से जुड़े अईतिहास्तिक स्थानों को देखने के साथ साथ ऐसे पवित्र स्थानों को पईगी जादा से जादा जाएं नई पीड़ी को लेकर के जाएं परिचित कराएं माभारती का साथ शातकार करें हजारों साल की महान परंपरा की चेतना का अनुभूती करें आज़ादी के अमृत काल में स्वतंत्रता आज़ादी का ये भी एक महोत्सभ हो सकता है हर हिंदुस्तानी के दिल में हिंदुस्तान के हर कौने कौने में हर कंकर कंकर में शंकर का भाव जग सकता है और इसलिए निकल पढ़ने का ये समय है जिनोंने गुलामी के सैंकडो वर्षों के कालखन में हमारी आस्ता को बांद करके रखा हमारी आस्ता को कभी खरोच जग नहीं आने दी गुलामी के कालखन में ये छोटी सेवा नहीं थी कि आज हादी के कालखन में उस महान सेवा को उसको पूजना उस के तरपन करना वहां तप करना साधना करना क्या हिंदुस्तानी का नागरिक का करतपे नहीं है और इसलिए मैं कहता हूँ, एगनागरिक के तोर पर हमें इन पविस्त थानों को भी दर्शन कर लिग लिए जाना चाहिए, यहां संस्क्रीत और वेदों के बड़े-बड़े पंडीत यहां भी बैठे हैं और वर्चुली भी हमारे साथ जुड़े हैं, आप जानते हैं कि संकर का संस्क्रित में अर्थ बड़ा सरल है, संकर का अर्थ संस्क्रित में होता है संकरोती सह शंकर है, यानि जो कल्यान करे वही शंकर है, इस कल्यान को भी आचार्य संकर ने प्रत्यक्ष प्रमानित कर दिया था, उनका पूरा जीवन जितना असाधरन था, उतना ही वो जनसाधरन के कल्यान के लिए समर्पित थे, भारत और विश्व के कल्यान के लिए अहर नीश अपनी चेतना को समर्पित करते रहते थे, जब भारत राग द्वेश के भवर में फस करके अपनी एक जुड़ता को खो रहा था, तब, यानि कितना दूर का संत देखते हैं, तब संक्राचारी जी ने कहा था, नमे द्वेश रागो, नमे द्वेश रागो, नमे लोब मोहो, मदो नईव, मे नईव, मात्सर्य भाव, अर्थात, राग द्वेश, लोब मोह, इर्शा, अहम, ये सब हमारा स्वभाव नहीं है, जब भारत की जाती पंत की सिमाओं से बहार देखे की, शंकाओं आशंकाओं को उपर उठने की मानवजात को जुरुत थी, तब समाज में चेतना फुकी, रादी संकरें कहां, नमे मृत्य शंका, नमे जाती बेदह, यानि नास विनास की शंकाएं, जात पात के भेद से हमारी परंपरा का कोई लेना देना नहीं है, हिस्सा नहीं है, हम क्या है, हमारा दर्शन और विचार क्या है, ये बताने के लिए, आदी संकर ने कहा, चिदानन्द रुप रुप खिदानन्द रुप शिवोहं, शिवोहं, उर्थात आनन्द स्वरुपसिव हम ही है, जीवत्व से ही सीवत्व है और अद्वेईत का सिध्धान कभी कभी अद्वेईत के सिध्धान को समझाने के लिए बड़े-बड़े ग्रंथों की जरूर पड़ती है मैं तो इतना विद्वान नहीं हूँ मैं तो सरल भाजा में अपनी बाद समझता हूँ और मैं इतना ही कहता हूँ जहां अद्वेईत नहीं है वही तो अद्वेईत है संक्राचारेजी ने भारत की चेतना में फिर से प्रान फुके और हमें हमारी आर्थिक परमार्थिक उन्नति का मंत्र दिया उन्होंने कहा ग्यान अभी ही ना देखिए ग्यान की उपासना क्या महिमा हमारे कि तरह महत्व रखता है ग्यान अभी ही नहां सर्वमतेन मुक्तिम न भजती जन्मशतेन यानिगी दूख कष्ट और कठिनाईयों से हमारी मुक्ति का एक ही मार्ग है और वो है ज्यान भारत की ज्यान की विज्यान और दर्शन की जो कावातीत परंपरा है उसे आदी संकराचार जी ने फिर से पुनर जिवित किया चेतना भर्दी झाल झाल झाल